कैसे हैं आप सभी का स्वागत है। देखिए जैसे ही मैंने आपको समझाया था ना, वो मैंने आपको बताया भी था, सिंपल सी चीज़ें थी कि मार्केट में अगर सेलिंग आता है ना तो उस सेलिंग में हमको बाइंग करना है, ठीक है। और ऊपर वाला हमारा रेजिस्टेंट का प्राइस था ही, जो मैंने आपको समझाया था। अच्छा, मैंने क्या बोला था एक बार अपन देख लेते हैं और फिर उसके बाद अपन आगे की बात चालू करते हैं कि कल किस तरीके से हम काम करके चल सकते हैं, क्या हमारा मार्केट हो सकता है। एक्सपायरी वाला दिन है तो थोड़ा देखिए आपको देखिए साइडवेज भी हो सकता है और आपका मूव मिलेगा तो एक बड़ा मूव मिलेगा, ठीक है। इस चीज़ को समझिए, दोनों चीज़ों को क्लियर करेंगे इसी वीडियो में। अब देखिए सबसे पहले हुआ क्या, अपन इसको समझते हैं। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए जे वाला जोन आपका, देखिए जे वो पूरा जो जोन दिखाई दे रहा है ये आज का है, ठीक है। आज मार्केट ने इसी जोन के अंदर काम किया। प्लस यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो इसकी जो ओपनिंग हुई थी वो कहाँ पे हुआ था, इसके रजिस्टेंट पे, ठीक है। प्राइस टू प्राइस आप मैच कीजिए, आपका जे रजिस्टेंट वाला प्राइस है और यहाँ पे आप देख लीजिए बिल्कुल रजिस्टेंट पे ही आपकी ओपनिंग हुई है, ठीक है, कोई गलत नहीं है। उसके बाद सेलिंग आया। अब देखिए यहाँ पे जो सेलिंग आया है ना, तो यहाँ पे जे वाला जो प्राइस है, जे वाला, जे आपका जो प्राइस बना है, जे देखिए आपका फिफ्टी वन थाउजेंड का, फिफ्टी वन थाउजेंड का आपका ये प्राइस है, ठीक है। अब देखिए जिसने ऊपर की साइड, जिसने ऊपर की साइड सेलिंग किया वो भी गलत नहीं किया है और जिसने नीचे की साइड बाइंग किया है वो भी गलत नहीं किया है, क्योंकि देखिए प्राइस का एक वॉल्यूम होता है, ठीक है, प्राइस की एक वैल्यू होती है। ऊपर की साइड जो वैल्यू थी वो ओवर प्राइस थी, क्योंकि पीछे की साइड जैसे ही हम देखते हैं तो यहाँ पे हमारा रेजिस्टेंट था, ठीक है। लेकिन जैसे ही प्राइस आपके नीचे आई और हमको लो देखने को मिला तो यहाँ पे जो हमारी प्राइस की वैल्यू बनी वो क्या बना कि मार्केट में लोअर प्राइस हो गया। और यहाँ पे आपका जो बाइंग वाला लेवल था, जितने भी आपके बायर थे, और कल मैंने आपको समझा भी दिया था कि आपके जो भी आपका साइकोलॉजी प्राइस होता है अक्सर वहाँ पे क्या होते हैं, बायर एक्टिवेट होते हैं, ठीक है। तो मॉर्निंग में तो क्या हुआ, मॉर्निंग में पहले आपका बड़ा कैंडल बना, ठीक है, कैंडल के बाद कुछ छोटे कैंडल बने इस टाइप से, ठीक है, और फिर आपके लगातार आपका मार्केट नीचे की साइड निकल गया, ठीक है, यही हुआ कल आज के दिन। अब देखिए यहाँ पे अपन समझते हैं कि मार्केट के मूवमेंट को हमने किस तरीके से पहचाना था। कल मैंने आपको क्या समझाया था, कल मैंने आपको बताया था कि आपका बाज़ार अपसाइड है, ठीक है, यानी ये हमारा क्या हो गया, ये हमारी चीज़ हो गई कि हमको व्यू मिल गया कि हमारा व्यू क्या है। आज क्या हुआ, अपसाइड ओपन हुआ लेकिन नीचे से फिर ऊपर गया, ठीक है। तो हमारी दो चीज़ें थी जो हमारी क्लियर हुई। पहली कि हमारा व्यू क्लियर था, दूसरा हमारा लेवल क्लियर था। अब मार्केट देखिए कैसे भी ओपन करे, वो आपका गैप के साथ ओपन हो जाता है, गैप डाउन ओपन हो जाता है, वो हमारे हाथ में नहीं है। क्योंकि देखिए मार्केट में बहुत सारी चीज़ें हैं जो चलती हैं। अब यहाँ पे देखिए जो मैंने वीडियो बनाया था ना कल, इसको ध्यान से देखिए, जो मैंने कल वीडियो बनाया था एफ आई एस और डी आई एस ने दोनों माल खरीदा है। इसमें मैंने आपको क्या बताया था, थोड़ा समझो, वो पैटर्न को आप समझो।
ये आपका रेजिस्टेंट वाला प्राइस है, ठीक है, ये आपका रेजिस्टेंट वाला प्राइस है। मार्केट नीचे आया, यहाँ से ऊपर गया, अब यहाँ से और ऊपर जाता है तो इस जगह तक आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से फर्स्ट अटेम्प्ट में सेलिंग देने के बाद इस तरीके से निकलेगा, ठीक।
यहाँ पे देखिए पैटर्नों को थोड़ा समझो, नीचे आया, नीचे आने के बाद ऊपर गया, आपका गैप के साथ। अब जे वाला जो पॉइंट है ना, देखिए यहाँ पे जे वाला, जे वाला जो प्राइस है, जे वाला जो जोन है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे गैप है, गैप के बाद फिर नीचे आया और फिर यहाँ से आपका ऊपर की साइड निकल गया, ठीक है। तो ये चीज़ों को हमको समझना होगा। अब देखिए कल जो मैंने एफ आई एस और डी आई एस का डेटा आपको समझाया था वो हमने देखा, उसके बाद मार्केट ने कैसा रिएक्ट किया वो हमको पता है, ठीक है। अब अमेरिकी मार्केट को अगर मैं देखता हूँ तो यहाँ पे देखिए इस जगह, तो हम यहाँ पे आपको क्या क्या चीज़ें दिखाई दे रही है। सबसे पहले अगर मैं एस पी एम फाइव हंड्रेड की बात करूँ और नेक डेस्क की बात करूँ, ठीक है, यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे ये दोनों पॉजिटिव हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ कि अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे देखिए ये पॉजिटिव हमको दिखाई दे रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म बेरिश है, लेकिन बीच में आपका हैंगसेंग में देखिए निकई की अगर मैं बात करूँ तो निकई में सेलिंग है, लेकिन उतना सेलिंग नहीं दिखाई दे रहा जितना सेलिंग हो सकता है। अब यहाँ पे एक चीज़ और आपको समझना है, ठीक है, वो क्या, जैसे कि देखिए मैं आपको यहाँ पे चार्ट लगा के दिखा देता हूँ। इस चार्ट को आप देखिए, अगर आपने Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है, Telegram Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उसके लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। अगर आपको डीमैट अकाउंट ओपन करना है बिल्कुल फ्री में, तो उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब यहाँ पे चीज़ों को समझो, ठीक है, कि हो क्या रहा है। अब जे वाला जो जोन था, ये रजिस्टेंस वाला जोन था, बिल्कुल अभी आपका वहीं पे ट्रेड हो रहा है। और इस जोन के बॉक्स अगर मैं आपको यहाँ पे लगाता हूँ तो ये बॉक्स आपको यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दिया, ठीक है, क्लियर। अब देखिए यहाँ पे समझो कि अब जे वाला जो प्राइस है ये तो अटैम्प्ट हो चुका है, ठीक है, मार्केट ने इसको टच कर दिया, टच ऑन जोन ये आपका हो चुका है, ठीक है। अब ये आपका क्लोजिंग कहाँ पे हो चुका है, 51,277, ठीक है। अब जो आपका देखिए नीचे वाला जो प्राइस था 51,000 का, ये हमारा साइकोलॉजी प्राइस था, उससे तो कम से कम 277 पॉइंट आपका ऊपर की साइड है, ठीक है। अब देखिए ये इसके ऊपर अगर निकलता है आपका 51,300, तो हम इसके अंदर क्या कर सकते हैं, हम इसके अंदर बाइंग साइड जा सकते हैं, यानी मार्केट फिर आपका बाइंग साइड ऊपर की साइड निकलने की कोशिश करेगा। और ये अटेम्प्ट जो होगा, देखिए कल की कैंडल भी आपकी किस तरीके से क्लोजिंग हुआ है ग्रीन, आज की कैंडल भी आप अगर आप देखो तो ग्रीन हमको दिखाई दे रहा है, ऑलमोस्ट 150 पॉइंट आपका प्लस में है, ठीक है। इसके ऊपर अगर आपका ये निकल जाता है 51,300 के ऊपर, तो हम इसके अंदर अपसाइड काम करेंगे। फिर जिसमें ऊपर रजिस्टेंस जो होगा ये आप टारगेट मान के चलिए, वो आपका 51,400, 51,500, 51,600 और आपका 51,700, ठीक है। कल भी मैंने आपको यही चीज़ें बोला था, आज भी वही चीज़ें हैं। उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे आप समझ के चलिए कि आपका वन आवर्स का चार्ट आपका क्या कह रहा है, ठीक है। वन आवर्स का चार्ट आप देखना पहले पसंद करोगे या आप वन डे का, वन डे का समझ लेते हैं, ठीक है। अब आप में से कुछ लोग बोलेंगे कि वन डे की कैंडल तो आप कह रहे थे ग्रीन बनी है, लेकिन यहाँ पे तो रेड है, तो मैं आपको समझाना चाहूँगा। जे वाला जो कैंडल है, जे अगर आप देखो तो ये ग्रीन है, ठीक है, लेकिन जे जो कैंडल है जे भी पावरफुल कैंडल है। जे रेड कैंडल आपको दिखाई दे रही है, लेकिन ये पावरफुल कैंडल है। कैसे? देखिए आपका मार्केट में हुआ क्या, पहले बाज़ार के प्राइस एक्शन को आप समझिए। अगर आपको प्राइस एक्शन और अच्छे से समझना है तो Telegram Channel पे मैंने एक बुक पब्लिश किया, उसको जाके आप देखिए। पहले आपका क्या हुआ, आपका गैप के साथ ओपन हुआ, ठीक है, गैप के साथ ओपन हुआ। गैप के साथ ओपन होने के बाद आपका सेलिंग आया, सेलिंग आने के बाद नीचे बेस बनाया, किस प्राइस पे, साइकोलॉजी प्राइस से, और फिर वहाँ से आपका इस तरीके से जर्नी देखने को मिली। यानी हुआ क्या कि बाज़ार में पहले से तेज़ी थी, जब भी तो आपका गैप के साथ ओपन हुआ। फिर ठीक है, कुछ बायर इसके अंदर आए, मार्केट को नीचे लेकर आए, ये भी अच्छी बात है, प्रॉफिट बुकिंग आना चाहिए। लेकिन फिर जो आपका नीचे से बाइंग आना चालू हुआ, ये क्या दर्शाता है मार्केट के अंदर कि नीचे की साइड जो लोग थे वो बाइंग करने में कंफर्टेबल थे, जिसके वजह से जिसके वजह से जो कैंडल बना है वो किस तरीके का कैंडल बना है, ऊपर आपका बिग छोटा है लेकिन नीचे बिग बड़ा है। अब ये कैंडल क्या कहने की कोशिश कर रहा है, ये कैंडल कहने की कोशिश कर रहा है, इसका तो ये हाई हो गया, इसका जो ओपनिंग हो गया, ये क्लोजिंग हो गया, लेकिन लो कहाँ पे है, नीचे। अब जो लो का जो आपका देखिए यहाँ पे आपको जो देखने को मिलेगा कितना दूरी पे देखिए लो है, तो यहाँ पे जो पूरा जो बायर है इसको मार्केट को खींच के ले गए हैं ऊपर की साइड, ठीक है। ये चीज़ें समझ में आई।
अब देखिए अगर ये गैप के साथ ओपन होता है तो ठीक है, या आपका अगर ये नीचे की साइड आपका आता है तो आप नीचे की साइड आपका 51,000 का एक सपोर्ट है, ये आपका इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। जब ये इसको ब्रेक करेगा, 51,000 को ब्रेक करेगा, जब भी हम इसके अंदर आप कुछ सोच सकते हैं सेलिंग के बारे में। किसके बारे में? सेलिंग के बारे में, जब ये आपका 51,000 को ब्रेक करेगा, ठीक है, उसके पहले नहीं। ये हमारा सपोर्ट लेवल है। और ऊपर की साइड, ऊपर की साइड हमारा रेजिस्टेंस का प्राइस कहाँ पे देखने को मिलता है? 51,750, ठीक है, ये हमारा रेजिस्टेंस का प्राइस है। बस ये दो चीज़ आप समझ लीजिए, बाज़ार के अंदर यही चीज़ें हैं, इसके अंदर आपका बाज़ार रहेगा। ये रेंज है, सपोर्ट है, रजिस्टेंस मैंने आपको बता दिए हैं। और एफ आई एस का डेटा वो आएगा तो मैं आपको Telegram Channel पर पब्लिश कर दूंगा। बाकी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।